तो चलिए दोस्तों अभी हम चलते हैं इनके ओनर से पूछते हैं कि अगर आप ऐसा डिजाइन ग्रील गेट बनवाना चाहते हैं तो आपको क्या कोश्ट परेगा और कितना खर्च परेगा वह अभी ओनर से बात करेंगे और यहीं आपको बताएंगे तो आप लोग वीडियो अगर यह ग्रील अगर कोई बरवाना चाहता ऐसा गेट तो उसके लिए क्या कोश्ट परेगा यह कितना फिट लंबाई और कितना फिट चोगाई है इस गेट का पहले तो आप यह बता दीजिए जो हुआ ना हाँ साथ फिट है साथ फिट लंबाई हो गया और चोराई कितन पाटी उपर निरभर है अजर पाटी के PASH TANO नहीं है तो किसी दोकांदार के PASH B этот अपना समान बन बाता तो दोकांदार भी अपना आपने पास लोहा रखाते हैं ृपकी कुपा निरबद हैं अब ही लोहा रखते हैंने अब ही लोहा गते हैं नहीं पसा अगर वह अपने मन से और दूसरा डिजाइन अगर पसंद करके लाते हैं या फिर आपको फोटो दिखाते हैं तो क्या आप उस तरीके के अगर डिजाइन बनाएंगे तो क्या कोश्ट पर जाएगा अईसा जो गेठ है ना यह फैंसी में हो गया इस पर नहीं नहीं तो पाटी अगर लोहा देता है तो दोस्तों यहां पर अगर आप खुद से लोहा खरीद कर लाते हैं तो 20 रुबे केजी चाहिए आप कैसा भी डिजाइन बना लीजिए आपको 20 रुबे केजी यहां पर आपको तयार करके बन जागा तो यह देख सकते हैं फ्रेंड्स यह जो ग्रील है अभी अभी तयार हुआ है जो की कापी बढ़िया लुक का गेट है और इसका जो बनाई है इस अच्छा ही बताएं सर इसमें टोटल लोहा कितना लग गया है आपको 20 रुपे परती केजी के हिसाब से आपको मार्केट में या फिर किसी सौब पर जाइए जहां पर लोहा ग्रील बनते हैं वहां में 20 रुपे आपको परती केजी बनाई लग जाएगा तो आप देख सकते हैं यहां पर कैसा डिजाइन है जो की काफी बढ़िया लुक का डिजाइन है तो चले फ्रेंड्स अगर वीडि में पर भी दे देंगे आप इसे कॉंटेक्ट करके आप और्डर भी कर सकते हैं तो चले फ्रेंड्स मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स फोर वाचिंग